Hello, this is Bharti, welcome to my channel. जब हम Glacier के बारे में सोचते हैं तो हमारे सामने कुछ ऐसी सी इमेज आती है, लेकिन एक्चुअल में Glacier होते क्या हैं और ये बनते कैसे हैं ये बहुत ही कम लोग जानते हैं। तो चलिए हम इस वीडियो में जानेंगे इन सारी डिटेल्स के बारे में। Glacier Glacier एक ह्यूज मास ऑफ आइस है, बर्फ़ का एक ह्यूज मास है जो कि लैंड पे स्लोली मूव करता है। ये एक दिन में आ, कुछ सेंटीमीटर से कुछ मीटर ही मूव करता है। ये इनको बनने में हज़ारों साल लग जाते हैं। जब स्नो के ऊपर layer by layer, layer by layer एक आइस फॉर्म में एक बड़ा सा मास बन जाता है तो उसको Glacier बोलते हैं। ये तभी बन सकता है जहाँ पे टेम्परेचर लो है और जो स्नो है हर साल उस पर पाइल अप होती रहती है, इकट्ठी होती रहती है। इन, इस इतनी इकट्ठी हो जाती है कि वो एक बड़ा सा ह्यूज मास बन जाता है। ठीक है, अब हम ये जान लेते हैं कि Glacier बनते कैसे हैं। Glacier पहले जो प्रेसिपिटेशन होता है in the form of snowflakes, जो प्रेसिपिटेशन मीन्स बारिश, जो कि बारिश की जगह पानी की जगह स्नो गिरती है। तो स्नो जो गिरती है वो एक फ्लफ़ी फॉर्म में होती है, बहुत लाइट होती है। लेकिन जब ये स्नोफ्लेक्स फ्यूज़ हो जाते हैं, इकट्ठे हो जाते हैं, तो एक ग्रैनुलर शेप ले लेते हैं, जैसे कि आप फ़ोटो में देख सकते हैं। ये देखिए, जैसे कि आप फ़ोटो में देख सकते हैं, एक पेबल शेप हो जाते हैं, एक ग्रैनुलर स्ट्रक्चर ले लेते हैं, ग्रेन स्ट्रक्चर ले लेते हैं। जब ये ग्रैनुलर स्नो जो है आपस में फ्यूज़ होती है तो ये फर्न का शेप लेती है, और जब ये फर्न और फ्यूज़ होते हैं आपस में तो एक Glacier आइस बनती है। इसी को हम Glacier बोलते हैं। और Glacier को Glacier तभी कह सकते हैं जब उसमें कोई मूवमेंट होगी। अगर मूवमेंट नहीं है तो वो सिर्फ एक आइस है, चंक ऑफ आइस है। Glacier को Glacier कहलाने के लिए उसमें मूवमेंट होना बहुत ज़रूरी है, और Glacier इन सारे प्रोसीजर से होके ही गुजरती है तभी Glacier बनता है। ऐसा नहीं है कि कोई भी बर्फ़ पड़ी है, कोई भी आइस पड़ी है, हम उसको Glacier बोलेंगे। जब इतने हज़ारों सालों में इस तरह जो है स्नोफ्लेक्स फ्यूज़ होके ग्रेनुलर स्नो बनती है, फिर फर्न बनता है, फिर Glacier आइस फाइनली बनता है। ओके, अब Glacier के हाँ, Glacier को Glacier कहलाने के लिए मैंने आपको बता दिया कि मूवमेंट होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, Glacier जो मूव करता है ग्रेविटी के इन्फ्लुएंस में करता है और अपने वेट के इन्फ्लुएंस में करता है। Glacier इतना हैवी होता है, इतना बड़ा मास होता है कि उसका प्रेशर की वजह से जो नीचे की लेयर होती है, सबसे नीचे की, वो मेल्ट होने लगती है। इवन ज़ीरो डिग्री से कम टेम्परेचर है, फिर भी मेल्ट होने लगते हैं क्योंकि प्रेशर वहाँ पे ज़्यादा है। तो वो जो मेल्ट वाटर है, एक लुब्रिकेंट की तरह एक्ट करता है तो उससे Glacier मूव करते हैं। Glacier कुछ सेंटीमीटर से लेके कुछ मीटर ही पर डे में मूव करते हैं। ऐसा नहीं कि बहुत फास्ट मूव करते हैं, ठीक है? Glaciers जैसे री, एक रिवर है, पानी लेके आगे बढ़ती है, वैसे ही Glaciers जो है आइस लेके आगे बढ़ते हैं। इसको, इसलिए इसको रिवर्स ऑफ आइस भी कहा जाता है। और जो मूवमेंट Glacier का रहता है वो सेंटर, यानी कि सेंटर में जो है वो ज़्यादा रहता है एज़ कंपेयर टू साइड्स। तो आप अगर Glacier की शेप देखेंगे तो कुछ इस तरह होगी। अगर आप टोपोग्राफी देखेंगे, एक जगह देखेंगे तो Glacier अपनी छाप छोड़ता जाता है क्योंकि वो इरोड करता रहता है नीचे की परत, साइड की परत, तो आपको पता चल जाएगा कि Glacier कहाँ कहाँ से गुजरा है। तो ये जो सेंटर वाला एरिया है, यहाँ पे ज़्यादा मूवमेंट होती है Glacier की as compare to sides. Glacier her continent में आपको मिलेंगे, ऑस्ट्रेलिया को छोड़ के, ठीक है। अब Glaciers दो कैटेगरी में ग्रुप होते हैं, एक होता है अल्पाइन Glacier, दूसरा है आइस शीट और कॉन्टिनेंटल Glacier. चलिए इसके बारे में जानते हैं। अल्पाइन Glacier को वैली Glacier और माउंटेन Glacier भी कहा जाता है। ये माउंटेन साइड्स में Glacier बनते हैं और डाउनवर्ड जाते हैं in the form of valley. जैसे यहाँ पे Glacier बना तो ये ऐ, इनकी मूवमेंट ऐसे होती है, ठीक है। जैसे कि मैंने अभी बताया, ये हर कॉन्टिनेंट में पाए जाते हैं ऑस्ट्रेलिया को छोड़ के। अब दूसरा है कॉन्टिनेंटल Glaciers. कॉन्टिनेंटल Glaciers वो होते हैं जब कोई ग्लेशियल आइस कवर करती है एक टेरेन को, एक कॉन्टिनेंट को, जो कि पचास हज़ार स्क्वायर किलोमीटर से ऊपर का एरिया अगर कवर करती है तब उसको कॉन्टिनेंटल Glaciers या आइस शीट बोला जाता है। जब वो Glacier पचास हज़ार स्क्वायर किलोमीटर से ऊपर एरिया कवर करती है तो उसको कॉन्टिनेंटल Glaciers बोलते हैं। एक तरह का डोम बना लेते हैं, एक ऐसी शेप बना लेते हैं, फिर चारों तरफ फैलते जाते हैं, फैलते जाते हैं, तो पूरा कवर कर लेते हैं। इस समय कॉन्टिनेंटल Glaciers आपको सिर्फ अंटार्कटिका और ग्रीनलैंड में मिलेंगे। वहाँ पे एक बड़ी बड़ी शीट्स हैं, आइस शीट्स हैं, ठीक है। I hope आपको समझ आ गया होगा कि Glaciers क्या होते हैं, वो कैसे बनते हैं और ये कितने टाइप के होते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करना मत भूलिएगा और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.